Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। International Relations के Current Affairs का ये हमारा सातवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम March महीने के International Relations के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article
Economic dialogue के बारे में। Asia Economic Dialogue का फिफ्थ एडिशन जो कि वर्चुअली किया गया था, यानी डिजिटली कॉन्फ्रेंस के थ्रू। इसकी खास बात यह है कि इंडिया का ये एक फ्लैगशिप जियो इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस है। जियो इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंस देखता है किस तरह से जो Geography है किसी रीजन की, वो वहाँ की इकोनॉमिक ग्रोथ में हेल्प कर सकता है। जियो इकोनॉमिक्स में हम वो एंगल्स देखते हैं जो कि वहाँ की Geography और वहाँ की इकोनॉमिक्स के द्वारा शेप किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर इंडिया एक बड़ा ट्रेड लीडर है, जहाँ बड़ा मार्केट है, जहाँ बहुत सा पोटेंशियल है, तो इसके आसपास के देश किस तरह मिल के अपना ट्रेड बढ़ा सकते हैं या और अपॉर्चुनिटीज़ को देख सकते हैं, राइट। तो ये जो Asia Economic Dialogue है, खास बात यह है कि ये MEA द्वारा, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स द्वारा, और इस बार तो PIC के साथ भी किया गया, पुणे इंटरनेशनल सेंटर के द्वारा किया गया है। इन लोगों ने मिल के ये कन्वे, कन्वीन किया है और ये इसका फिफ्थ एडिशन है। ये दूसरा एडिशन है जो PIC साथ मिलकर कर रही है MEA के साथ। अब ख़ास बात यह है कि इसका क्या थीम था इस बार। इस बार थीम था कि पोस्ट कोविड नाइन्टीन के बाद क्या ग्लोबल ट्रेड फाइनेंस डायनामिक्स है, किस तरह वो ट्रेड और फाइनेंसेस को चेंज करेगा वर्ल्ड के, कोविड के बाद जो बदलाव आए हैं सप्लाई चेन्स में, रिक्वायरमेंट्स में या मैनेजमेंट में, उसके विषय में इसका फोकस है। इसका फोकस है बेसिकली जो ट्रेड फाइनेंस डायनामिक्स है एशिया के और उसके एक्सटेंडेड नेबरहुड में, उसके बारे में। वही जो मैंने आपको बोला कि यहाँ का जोग्राफिकल रीजन, उसके आसपास कैसे हम और इकोनॉमिक्स और उस तरह इकोनॉमिक रिलेशनशिप को बढ़ा सकते हैं, उस पर ही फोकस है इसका।
next article international north south transport corridor के बारे में है। न्यूज में इसलिए रहा बिकॉज इंडिया ये चाहता है कि जो ईरान का चाबहार पोर्ट है वो भी तेरह देशों के इस international north south transport corridor का पार्ट बन जाए, जो इंडिया से लेकर रशिया तक फैला हुआ है और तेरह देशों में इसके एक्सपेंड होने का प्लान बनाया गया है। अब देखिए, ये एक 7200 kilometre long multi mode network है। मल्टी मोड होने का मतलब ये है कि यहां पर किसी एक मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। शिप, रेल और रोड तीनों ही रूट्स का इस्तेमाल किया जाएगा। अब हमने कहा कि तेरह नेशंस हैं इसमें, तो तेरह देश हैं कौन? वो तेरह देश हैं इंडिया, ईरान और रशिया। इन तीनों ने मिलकर इसे शुरू किया था। उसके बाद बाकियों ने भी इसे ज्वाइन किया। दो हज़ार Turkey, Armenia, Azerbaijan, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyz Republic, Tajikistan, Oman, Syria और यूक्रेन।
मैप में देखिए ये फायदेमंद कैसे साबित होगा। जैसे ये इंडिया के मुंबई का जो पोर्ट है वहां से सबसे पहले तो ईरान का जो बंदर अब्बास पोर्ट है उसको कनेक्ट करेगा। आप देख सकते हैं कि ईरान का जो कनेक्टिंग पोर्ट है राइट now वो बंदर अब्बास है। इंडिया क्या कह रहा है? इंडिया कह रहा है कि जो चाबहार पोर्ट है उसे भी इसके एम्बिट में लाया जाए, मतलब इंडिया का जो मुंबई पोर्ट है वो चाबहार पोर्ट से भी कनेक्ट होगा इस international north south transport corridor में। उसके बाद ये अजरबैजान का जो बाकू का पोर्ट है वहां से कनेक्ट होगा। फिर जो अस्त्राखान है ये सदर्न रशिया का एक पोर्ट है उससे कनेक्ट होगा। उसके बाद ये लैंड रूट लेगा, मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग तक जाएगा। ये रास्ता काफी शॉर्टकट है। अगर आप देखें कि कन्वेंशनली आपको अगर यहां सेंट पीटर्सबर्ग जाना हो तो ये आपको रेड सी से होते हुए स्वेज कनाल का इस्तेमाल करते हुए मेडिटेरेनियन सी को क्रॉस करते हुए फिर नॉर्थ सी और फिर बाल्टिक सी से होकर तब सेंट पीटर्सबर्ग में आप पहुंच सकते हैं। ये रूट काफी लंबा हो जाएगा मेडिटेरेनियन सी और नॉर्थ सी को क्रॉस करते हुए, जबकि ये रूट कंपैरेटिवली शॉर्ट है। इसके बाद जो बाकी के मेंबर कंट्रीज हैं वो भी इन बिटवीन इससे कनेक्ट हो सकते हैं। यहां पर देखिए उस कनेक्टिविटी को इस डिफरेंट मैप में दिखाया गया है कि बाकी के जो टोटल तेरह देश हैं तो वो कैसे बीच-बीच में इस पूरे रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे खुद को कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए इस कॉरिडोर का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि ट्रेड कनेक्टिविटी को इन सभी देशों के बीच में बढ़ाया जाए। इसकी देखिए जो शुरुआत है, मतलब ऐसा जो इसका प्लान था वो सबसे पहले तो दो हज़ार, सन 2000 में ही एनविजन किया गया था कि हाँ हम ऐसा कुछ एक ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म डेवलप करेंगे। लेकिन चूंकि ईरान के ऊपर फ्रिक्वेंट सैंक्शंस लगते रहते हैं, इस वजह से इसे बहुत तेजी से इस पर काम नहीं किया जा पा रहा है। 2014 में ड्राई रन किया गया था, मतलब प्रैक्टिस की गई थी कि क्या ट्रांसपोर्टेशन में सहूलियत होगी कि नहीं होगी। पहली जो, पहला जो ड्राई रन किया गया था वो मुंबई से बाकू तक किया गया था, बंदर अब्बास पोर्ट का इस्तेमाल करके। देखिए ये है मुंबई और ये है बाकू अजरबैजान में, और यहां पर है बंदर अब्बास पोर्ट। तो ये ड्राई रन किया गया था, मतलब यहां से कोई चीज ले जाकर बाकू तक पहुंचाई गई। और जो दूसरा ड्राई रन था that was between Mumbai to Astrakhan, जो कि सदर्न रशिया में है। इसमें बंदर अब्बास जो पोर्ट है और बंदर अंजाली पोर्ट है, दोनों का इस्तेमाल किया गया। अभी देखिए जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है यूएसए में, वो ईरान को लेकर इतनी तल्ख नहीं है जितनी कि इसके पहले की ट्रंप गवर्नमेंट हुआ करती थी यूएस की। तो हो सकता है कि अब जो ईरान के ऊपर सैंक्शंस हैं वो ईज हो और international north south transport corridor में तेजी लाई जा सके। इस कॉरिडोर का सिग्निफिकेंस ये है, देखिए एक अश्गाबात एग्रीमेंट हुआ था, ये एग्रीमेंट ओरिजिनली 2011 में हुआ था, 2016 में फोर्स में आया और इंडिया ने इसे 2018 में ज्वाइन किया था। ये एक मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट एग्रीमेंट है। इस एग्रीमेंट को भी सिंक्रोनाइज कर दिया गया है international north south transport corridor के साथ। ये जो अश्गाबात एग्रीमेंट है इसमें India, Oman, Iran, Turkmenistan, India, Oman, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan और कजाकिस्तान है। ये भी चाहते हैं कि जो सेंट्रल एशिया है और पर्शियन गल्फ का रीजन है उसको आपस में कनेक्ट किया जाए।
तो ये दोनों इनिशिएटिव्स आपस में जुड़ जाएंगे और इससे जो कनेक्टिविटी है वो और बेहतर हो जाएगी। आर्टिकल है वो क्वाड की मिनिस्ट्रियल मीटिंग के बारे में है। हाल ही में इंडिया ने क्वाड की मिनिस्ट्रियल मीटिंग को ज्वाइन किया, जहां पर इंडो पैसिफिक के मुद्दे को डिस्कस किया गया, हिंद प्रशांत क्षेत्र के मुद्दे को डिस्कस किया गया और म्यांमार में जो मिलिट्री टेक ओवर है उसकी भी बात की गई। अब इंडो पैसिफिक का मतलब क्या होता है? देखिए, इंडियन ओशन का ये पूरा हिस्सा और पैसिफिक रीजन का, पैसिफिक ओशन का ये पूरा हिस्सा जो है वो मिलाकर बनाते हैं इंडो पैसिफिक रीजन। चाइना इस टर्म को पसंद नहीं करता। चाइना चाहता है कि इस पूरे रीजन को एशिया पैसिफिक कहा जाए, क्योंकि एशिया में डोमिनेटिंग पावर जो है वो चाइना है, जबकि इंडिया जो कि इंडियन ओशन में एक डोमिनेटिंग पावर है वो इस टर्म को अलॉन्ग विद जो बाकी की कंट्रीज हैं वो इस टर्म को प्रेफर करते हैं और वो चाहते हैं कि इंडिया जो है इस पूरे रीजन में लीडिंग रोल ले ताकि चाइना को कंटेन किया जा सके। इसका उद्देश्य बिल्कुल ये है कि जो फ्री, ओपन और प्रॉस्परस इंडो पैसिफिक है उस पर कॉन्सेंट्रेट किया जाए, उसमें कोई हिंड्रांस क्रिएट ना हो। क्वाड को लेकर जो आइडिया था, क्वाड का मतलब चार होता है। इसे उस समय के Japanese prime minister Shinzo Abe ji ने 2007 में कॉन्सेप्चुलाइज किया था। हालांकि ऑस्ट्रेलिया इसमें आगे नहीं आया चाइना के प्रेशर में, इसलिए बात बन नहीं पाई। 2012 में उन्होंने एक बार फिर से डेमोक्रेटिक सिक्योरिटी डायमंड की बात की, जिसमें कहा कि चारों देश ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान और यूएस मिलकर मैरीटाइम कॉमन्स को कंजर्व करें इंडियन ओशन और वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में, जो मिलाकर पूरा इंडो पैसिफिक बनता है। नवंबर 2017 में यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान ने क्वाड कोलेशन को फाइनली फाइनल शेप दे दिया। 2020 में अभी ये चारों देश मालाबार एक्सरसाइज में भी एक साथ आए थे। आर्टिकल इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के बारे में है, जिसे आप आईपीयू भी कह सकते हैं। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी हाल ही में आईपीयू के प्रेसिडेंट ने इंडियन पार्लियामेंट का जो सेंट्रल हॉल है वहां पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स को एड्रेस किया। So that was the context. बात करते हैं आईपीयू के बारे में। आईपीयू एक ऑर्गेनाइजेशन है, नाम से स्पष्ट है, इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन, यानी कि एक ऐसा यूनियन है जहां पर दुनिया भर के पार्लियामेंट्स एक साथ मिलकर आती हैं। इस ऑर्गेनाइजेशन को 1889 में एस्टैब्लिश किया गया था, तब इसे नाम दिया गया था इंटर पार्लियामेंट्री कांग्रेस। इसके फाउंडर रहे थे फ्रांस के फ्रेडरिक पैसे और यूके के यानी कि यूनाइटेड किंगडम के विलियम रेंडल क्रीमर। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। स्लोगन है for democracy for everyone. Objective बिल्कुल सिंपल है, दुनिया भर के पार्लियामेंट्स एक साथ मिलकर आए, डेमोक्रेटिक Governance, अकाउंटेबिलिटी और कोऑपरेशन को प्रमोट किया जाए, वो एक दूसरे के साथ अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करें यानी कि अनुभवों को साझा करें। मेंबर्स की संख्या अगर आप 2020 के मुताबिक देखें तो 179 कंट्रीज हैं। एट द सेम टाइम 13 रीजनल पार्लियामेंट्री असेंबलीज भी इसका हिस्सा है। रीजनल पार्लियामेंट्री असेंबलीज का मतलब यह है कि कई सारे रीजन्स ऐसे होते हैं जहां की कंट्रीज एक साथ ऑर्गेनाइज होकर कोई पार्लियामेंट्री असेंबली जैसा ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं। लाइक यूरोपियन यूनियन की ही एक पार्लियामेंट्री असेंबली है।
जो इंडिया है वो इस आईपीयू का मेंबर है। ये यूनाइटेड नेशंस के साथ क्लोज कोऑपरेशन में वर्क करते हैं। जो रीजनल पार्लियामेंट्री ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनल इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एनजीओज हैं, उन सभी के साथ मिलकर ये मुद्दों को या फिर जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको आर्बिट्रेट करने का भी प्रयास करते हैं, मतलब उसमें समझौता करवाने की कोशिश करते हैं। ये एक प्रकार का यूनिक प्लेटफॉर्म है जहां पर हम डिफरेंट पॉलिटिकल ओपिनियंस देख सकते हैं और दुनिया भर में जो ट्रेंड चल रहा है उसे भी एनालाइज कर सकते हैं। हमारा next article US India artificial intelligence initiative के बारे में है। अभी हाल ही में ministry of science and tech ने US India artificial intelligence initiative को लॉन्च किया। इसे ये एक इनिशिएटिव है किसका? Indo US science and tech forum, जिसे आप शॉर्ट में I U double S T F बोल सकते हैं। ये जो फोरम है इसे इंडिया और यूएसए ने मिलकर तैयार किया है। इसी फोरम के जरिए साइंस एंड टेक के फील्ड में दोनों देश आपस में बातचीत करते हैं। अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में कोऑपरेशन को लेकर बातचीत की गई इसी फोरम के थ्रू कि जो भी क्रिटिकल एरियाज हैं जो दोनों ही देशों की प्रायोरिटी लिस्ट में हैं, वहां पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डेवलपमेंट पे दोनों देश कोऑपरेट करेंगे। और ये एक प्लेटफॉर्म की तरह वर्क करेगा जहां पर अपॉर्चुनिटीज एंड चैलेंजेस के बारे में डिस्कस किया जाएगा दोनों देशों के द्वारा और उसे कैसे कोप अप कर सकते हैं उस पर भी चर्चा की जाएगी। इससे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में जो इनोवेशन है वो बढ़ेगा, दोनों ही देश आइडियाज को शेयर करेंगे। At the same time artificial intelligence के फील्ड में जो वर्क फोर्स है उसे भी डेवलप करने की बात की गई है ताकि ऐसे इंडिविजुअल्स को ट्रेन किया जा सके जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फील्ड में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। मोड्स एंड मैकेनिज्म्स भी रिकमेंड किए जाएंगे ताकि पार्टनरशिप को और बेहतर किया जा सके। ये एक अपॉर्चुनिटी है जहां पर सभी स्टेक होल्डर्स एक साथ आ सकते हैं, अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर कर सकते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के एरियाज को आइडेंटिफाई करेंगे और अपॉर्चुनिटीज को भी, ताकि दोनों ही देश इसका फायदा उठा सके। I U double S T F के पास एक यूनिक एबिलिटी है जहां पर कई सारे स्टेक होल्डर्स एक साथ आ सकते हैं और इसकी मदद से साइंस एंड टेक का इस्तेमाल सोशल पर्पज से किया जा सकता है, उसकी अपॉर्चुनिटीज को भी कैटर किया जा सकता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इस्तांबुल कन्वेंशन के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी हाल ही में टर्की ने खुद को इस्तांबुल कन्वेंशन से बाहर कर लिया। इस्तांबुल कन्वेंशन, जिसे काउंसिल ऑफ यूरोप कन्वेंशन के नाम से भी पुकारते हैं, ये महिलाओं के खिलाफ होने वाले वायलेंस को रोकने के लिए 2011 में लाया गया था। इस्तांबुल कन्वेंशन, इस्तांबुल नाम से लग रहा है जैसे ये इस्तांबुल टर्की में ही हो। सही बात है, इस्तांबुल तो टर्की में है और टर्की ने खुद को इसके बाहर कर लिया, ये भी ठीक है। अच्छा देखिए, आप कभी भी जब कोई प्लान बनाते हैं कहीं घूमने जाने का, तो एक दोस्त होता है जो उछल के सबसे पहले आता है कि हाँ हाँ चलते हैं, घूम के आते हैं। एंड ऑफ द डे वही होता है जो पापा डांटेंगे ये बोल के एग्जिट कर जाता है।
इस्तांबुल कन्वेंशन में टर्की की हालत बिल्कुल वही है। 2011 में जब ये कन्वेंशन आया था, जो काउंसिल ऑफ यूरोप कमेटी के मिनिस्टर्स थे, जब उन्होंने इसको प्रपोज किया था, तो टर्की वो पहला देश था जिसने उछल के इसको रेटिफाई किया था 2012 में। 2014 में फाइनली ये एग्जिस्टेंस में आ गया और अभी 2021 में टर्की पहला ऐसा देश बन गया है जिसने इस्तांबुल कन्वेंशन को छोड़ दिया, जो कि उसकी खुद की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी में साइन किया गया था और उसकी वजह से इसका नाम भी इस्तांबुल कन्वेंशन पड़ गया। मैप में लोकेशन देखिए, यहाँ पर है इंडिया। इंडिया से अगर आप आगे बढ़े तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान से होते हुए आप पहुंचेंगे टर्की में और टर्की के बिल्कुल वेस्टर्न पार्ट में आपको मिलेगा इस्तांबुल। तो आगे बढ़ते हैं इस सेशन में। देखिए, पर्पस बिल्कुल ये था कि एक मिनिमम स्टैंडर्ड को सेट किया जाए जिसको गवर्नमेंट्स ऑप्ट करें ताकि महिलाओं के खिलाफ जो वायलेंस हो रहा है उसको रोका जा सके। एक बार किसी देश ने इस कन्वेंशन को रेटिफाई कर दिया तो फिर ये लीगली बाइंडिंग होगा उसके ऊपर, मतलब वो ऐसे कानून बनाए जिसके वजह से महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों को रोका जा सके, at the same time gender equality और जेंडर पैरिटी को स्टैब्लिश किया जाए, सभी जेंडर के लोग इक्वल हों, कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो। ये पहला ऐसा लीगली बाइंडिंग इंस्ट्रूमेंट था जिसके माध्यम से हम महिलाओं के खिलाफ होने वाले वायलेंस को ग्लोबल लेवल पे कॉम्बैट करने की कोशिश कर रहे थे। इस्तांबुल कन्वेंशन में 2019 में मार्च का जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग 45 देश है जिन्होंने साइन किया है, जिसमें यूरोपियन यूनियन भी एक पार्टी है। बात करते हैं काउंसिल ऑफ यूरोप के बारे में। काउंसिल ऑफ यूरोप ये यूरोपियन यूनियन की ही कोई शाखा है? बिल्कुल नहीं, एक कदम नहीं, सोचिएगा भी मत। Council of Europe European Union से बिल्कुल अलग है। हालांकि कई बार लोग काउंसिल ऑफ यूरोप को यूरोपियन यूनियन से कंफ्यूज करते हैं। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका उद्देश्य यूरोप में ह्यूमन राइट, डेमोक्रेसी और रूल ऑफ लॉ को एस्टैब्लिश करना है। इसे 1949 में फाउंड किया गया था। वर्तमान में 47 इसके मेंबर्स हैं, जिसमें से 27 यूरोपियन यूनियन के जो मेंबर्स हैं वो भी काउंसिल ऑफ यूरोप के मेंबर्स हैं। हालांकि दोनों अलग-अलग बॉडीज हैं। सिग्निफिकेंस की बात करें तो आज तक ईयू का कोई भी ऐसा मेंबर नहीं है जो पहले काउंसिल ऑफ यूरोप का मेंबर ना बना हो। काउंसिल ऑफ यूरोप का यूनाइटेड नेशंस में ऑब्जर्वर का भी स्टेटस है। इसका हेडक्वार्टर फ्रांस में है। Next article world summit on information society forum 2021 के बारे में है। यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेलीकॉम ने अभी हाल ही में इंडिया को रिप्रेजेंट किया इस समिट में। ये जो समिट है ये दुनिया की लार्जेस्ट एनुअल गैदरिंग है जहां पर इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर बात की जाती है कि उसका डेवलपमेंट में क्या रोल हो सकता है। यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली ने दो फेजेस में इसको स्टार्ट किया था, जिसका पहला फेज 2003 में हुआ था जिनेवा में और दूसरा फेज ट्यूनिस में हुआ 2005 में। अब ये जिनेवा कहाँ है? जिनेवा एक सिटी है स्विट्जरलैंड की और ये ट्यूनिस, ट्यूनिस कैपिटल है ट्यूनिशिया की, जो कि एक नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है।
देखिए, दिसंबर 2015 में यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने इस पूरे समिट को रिव्यू किया कि पिछले 10 सालों में क्या प्रोग्रेस हुई है। हालांकि इन बिटवीन इसका रिव्यू किया जा रहा था, ये भी प्लान किया गया कि 2015 के बाद हम इस समिट को कैसे प्रोसीड करेंगे। अब इसके पहले कि हम इसके बारे में और फर्दर डिटेल देखें, आप समझिए कि इसका एम क्या है। ये एक समिट है इंफॉर्मेशन Society के ऊपर। इंफॉर्मेशन Society का मतलब ये है कि Society में सभी लोगों को जानकारी हो कि आखिर चल क्या रहा है। तो इसमें जो ग्लोबल डिजिटल डिवाइड है रिच कंट्रीज और पुअर कंट्रीज के बीच में, उसको कम करना है, ब्रिज करना है। जो रिच कंट्रीज है वहां पर सभी लोगों को इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी है, तो वो इन्फॉर्मेशन को भी जनरेट कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। गरीब देशों में लोगों के पास इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी नहीं है तो दिक्कत होती है। तो सभी देशों तक इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी बढ़े ताकि जो Society है वो इन्फॉर्म्ड बने, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। इस समिट को कई सारे लोग मिलकर ऑर्गेनाइज करते हैं। ITU, International Telecommunication Union, UNESCO, UNDP और अनकटैड, जिसका फुल फॉर्म है United Nations Conference on Trade and Development. ये सभी लोग मिलकर इसे ऑर्गेनाइज करते हैं। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, ITU, UNESCO, UNDP और अनकटैड, ये चारों नाम आप याद रखिएगा, अगर प्रश्न आता है तो तैयार रहिएगा। अब जो भी हाल ही में समिट हुई उसमें हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर ने हाईलाइट किया कि इंडिया ने भारत नेट नाम का एक बहुत ही फ्लैगशिप प्रोग्राम चला रखा है, जिसके जरिए हम भारत में 6 लाख गांवों को कनेक्ट कर रहे हैं ऑप्टिकल फाइबर के थ्रू, जिसमें 4 लाख किलोमीटर का लेंथ का जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसे बिछाया जा रहा है। जो स्मॉल और रिमोट आइलैंड्स हैं, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और बाकी के जो इनएक्सेसिबल एरियाज हैं, वहां पर भी गवर्नमेंट जो है वो इंटरनेट की एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड करवा रही है। तो काफ़ी अच्छा काम गवर्नमेंट कर रही है इस फील्ड में। आईटीयू के बारे में बात करते हैं। International telecommunication union United Nations की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। 1865 में इसे ओरिजिनली स्टैब्लिश किया गया था इंटरनेशनल टेलीग्राफ यूनियन के फॉर्म में, जब for the first time telegraph को इन्वेंट करने के बाद प्रचलन में लाया गया। इस लिहाज से ये दुनिया का कुछ दुनिया के कुछ पुराने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में से एक है जो अभी भी ऑपरेशनल है। यूनाइटेड नेशंस के सभी मेंबर इसकी हिस्सेदारी ले सकते हैं, इसमें सदस्यता ले सकते हैं। रिपब्लिक ऑफ पलाऊ को छोड़ दिया जाए तो यूनाइटेड नेशंस के सभी मेंबर इसके मेंबर हैं। इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। हमारा next article permanent Indus commission के बारे में है। ढाई सालों के बाद एक बार फिर से भारत और पाकिस्तान के बीच में परमानेंट इंडस कमीशन में बातचीत हुई। ये इसकी 116वीं मीटिंग थी। 2018 में लास्ट मीटिंग हुई थी पाकिस्तान में। 2019 में प्रपोज थी बट हुई नहीं। 2020 में ये हो रहा था कि होगी बट कोविड की वजह से रुक गई, तो अभी 2021 में वापस से हुई है। पाकिस्तान ने ऑल्दो इस मीटिंग के लिए रिक्वेस्ट किया था कि अब इस पर बातचीत होनी चाहिए इस कमीशन के भीतर। उनके कुछ कंसर्न थे इंडिया के कुछ डैम्स को लेकर, उस पर वो बातचीत करना चाहते थे। अभी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में रिलेशंस को बेहतर करने की शुरुआत की गई है, तो रिजल्टेंट आप देख रहे हैं कि ये मीटिंग हो रही है। जो परमानेंट इंडस कमीशन है ये एक बायलैटरल कमीशन है जिसमें इंडिया और पाकिस्तान के ऑफिशियल्स मिलते हैं।
इसे इंडस वाटर ट्रीटी ऑफ 1960 के तहत क्रिएट किया गया। मतलब जो ये ट्रीटी है इसे इंप्लीमेंट करने की और मैनेज करने की जो जिम्मेदारी है वो इस कमीशन को दी गई है। अब इसके पहले कि इस कमीशन के बारे में हम कुछ भी और पढ़ें, हम बात कर लेते हैं इस ट्रीटी के बारे में, that is Indus water treaty. Indus नदी और उसकी जो पांच ट्रिब्यूटरीज हैं, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, इनको लेकर इनके संबंध में ये ट्रीटी है। ये मैप में देखिए, ये इंडस है, ये झेलम, ये चिनाब, यहाँ पे है रावी, ये ब्यास और ये सतलुज। अब इस ट्रीटी में हुआ यह है कि तीन तीन नदियों का बंटवारा हुआ है भारत पाकिस्तान के बीच में। इंडस, झेलम और चिनाब ये मिला है पाकिस्तान को, रावी, ब्यास और सतलुज ये मिला है इंडिया को। रावी, ब्यास और सतलुज जो इंडिया को मिले हैं, इसमें जो भी पानी है उसका इंडिया अनरिस्ट्रिक्टेड यूज करेगा। मतलब हम बिजली बनाएं, नहाएं या फिर आइस क्यूब जमाएं, ये हमारी मर्जी, पाकिस्तान इसमें कुछ नहीं बोलेगा। लेकिन जो नदियां पाकिस्तान को मिली हैं, इंडस, झेलम, चिनाब, उसमें इंडिया को थोड़ा सा राइट दिया गया है, जैसे कि वो नदियां भारत से होकर गुजरेंगी तो इंडिया उन नदियों का इस्तेमाल करके हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकता है। मतलब भारत इन नदियों के पानी का इस्तेमाल करके बिजली बना सकता है। लेकिन बिजली बनाने के लिए बड़े डैम वाले प्रोजेक्ट्स लॉन्च नहीं किए जा सकते, उसके लिए run of the river project he launch किए जाएंगे। Run of the river project का मतलब ये होता है कि हम नदी के ऊपर कोई बहुत बड़ा डैम नहीं बनाते, लाइक ये रिवर जा रही है तो हम एक छोटा सा बराज यहाँ पर बनाएंगे ताकि यहाँ पर हम थोड़ा पानी रोक सकें। थोड़ा पानी रोकने का उद्देश्य ये होता है कि हम प्रेशर जनरेट कर सकें टरबाइन को बनाने के लिए। उसके बाद हम पानी के फ्लो को डाइवर्ट करेंगे और यहाँ पर टरबाइन लगा देंगे। इस टरबाइन से हम बिजली निकालेंगे और बिजली का इस्तेमाल कर लेंगे। उसके बाद इस पानी को वापस से इसी नदी में मिला दिया जाएगा। मतलब पानी का वॉल्यूम इससे कम नहीं होता और ना ही हम कोई बहुत बड़ा स्टोरेज बना के पानी को रोकने की कोशिश करते हैं। हालांकि जब भी इंडिया कोई डैम बनाने की कोशिश करता है तो पाकिस्तान हो हल्ला जरूर से मचाता है। हालांकि इस ट्रीटी में ही पाकिस्तान को ये राइट दिया गया है कि वो प्रोजेक्ट के डिज़ाइन को लेकर कंसर्न रेज कर सकते हैं और वो अपने इस अधिकार का उपयोग लगभग हर बार ही करते हैं। उनका आरोप ये लगता है कि इंडिया बड़ा बराज बना के ज़्यादा पानी रोकने की कोशिश कर रहा है। चलिए बैक टू द स्टोरी चलते हैं। यहाँ पर हमने इस ट्रीटी के बारे में तो बात कर ली है। इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग ये जो परमानेंट इंडस कमीशन है इसे साल में कम से कम एक बार मिलना होता है। ये मीटिंग अल्टरनेटिवली होती है, एक बार इंडिया में हो गई तो दूसरी बार पाकिस्तान में होगी। फंक्शन ये है कि कोऑपरेटिव अरेंजमेंट को लेकर दोनों एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करें, इसे प्रमोट किया जाए। जो भी इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड है अंडर दिस ट्रीटी वो दोनों देश एक दूसरे से शेयर करें, कोऑपरेशन को प्रमोट किया जाए। कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी, कोई डिसएग्रीमेंट होता है इस एग्रीमेंट को लेकर तो उसे इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके एग्जामिन करके रिजॉल्व किया जाए। लास्ट मीटिंग 2018 में हुई थी, 2020 में मीटिंग होनी थी, कोविड की वजह से कैंसिल हुई थी। ठीक है, रीसेंट मीटिंग में जो पाकिस्तान है वो इंडिया के दो प्रोजेक्ट्स के ऊपर कंसर्न रेज करना चाह रहा था, जो उन्होंने किया। पहला है पकल डुओ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। इसे इंडिया मारुसुदर रिवर के ऊपर, जो कि चिनाब की ट्रिब्यूटरी है, बना रहा है।
जो कि जम्मू एंड कश्मीर के किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। दूसरा है लोअर कालनाई हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, इसे इंडिया चिनाब नदी पर बना रहा है, तो इस पर पाकिस्तान ने अपने कंसर्न रेज किए। तो चलिए ये पूरा टॉपिक तो हमने यहाँ पे कवर कर लिया। नेक्स्ट आर्टिकल यूनिटार के बारे में है, UN Institute for Training and Research. हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अभी यूनिटार को धन्यवाद दिया। यूनिटार ने भी इंडिया ने जो एफर्ट्स किए हैं प्रीमेच्योर मोर्टेलिटी को रिड्यूस करने को लेकर नॉन कम्युनिकेबल डिसीज के केसेस में, उस पर इंडिया को अप्रिसिएट किया। नॉन कम्युनिकेबल डिसीज वो डिसीज होती है जो किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलती, लाइक कई टाइप्स ऑफ कैंसर, किडनी की डिसीज हो गई, हार्ट डिसीज हो गई या फिर डायबिटीज हो गई, ये किसी के छूने से तो फैलता नहीं है, ये नॉन कम्युनिकेबल डिसीज है। बात यूनिटार की कर रहे हैं, ये एक ट्रेनिंग आर्म है जो इनोवेटिव आइडियाज के लिए ट्रेनिंग देता है। यूनाइटेड नेशंस सिस्टम से ये एसोसिएटेड है। 1963 में इसे बनाया गया था। इस संबंध में रिकमेंडेशन आई थी यूनाइटेड नेशंस की इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के द्वारा। जनरल असेंबली के पास ऐसी कोई बॉडी बनाई जाए, ऐसी रिकमेंडेशन आई थी। इनका मैंडेट ये है कि ये ट्रेनिंग देते हैं इनोवेटिव आइडियाज़ के लिए और कैपेसिटी डेवलपमेंट करते हैं। मेनली इनका जो फोकस है वो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं, स्पेशल फोकस होता है जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके ऊपर, स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स के ऊपर और बाकी ऐसे ग्रुप और कम्युनिटीज़ के ऊपर जो ज़्यादा वल्नरेबल हैं। हेडक्वार्टर इसका स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। Governance, इसमें देखिए एक ऑटोनॉमस बॉडी होती है। ये एक ऑटोनॉमस बॉडी है यूनाइटेड नेशन सिस्टम की, जिसके हेड एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होते हैं। वर्तमान में वो निखिल सेठ हैं इंडिया के, जो 2015 में अपॉइंट किए गए थे। फंडिंग देखिए, ये प्रोजेक्ट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब एक प्रोजेक्ट लेते हैं उस पर ये वर्क करते हैं। यूनाइटेड नेशंस के बजट से इनको कुछ नहीं मिलता। वॉलंटरली अगर किसी ने कुछ इनको पैसे दे दिए तो उसी से अपना काम चलाते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो heart of Asia Istanbul process के बारे में है। हार्ट ऑफ एशिया कह लीजिए या इस्तांबुल प्रोसेस कह लीजिए, दोनों एक ही बातें हैं। न्यूज़ में क्यों है? External affairs minister doctor S Jaishankar ji अभी दुशांबे पहुंचे हैं, जो कि कैपिटल है तजाकिस्तान की। थ्री डे की उनकी विजिट है। ये नाइन्थ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस है हार्ट ऑफ एशिया की, जिसे समटाइम्स इस्तांबुल प्रोसेस भी कहा जाता है। अफगानिस्तान को लेकर ये सेंटर्ड होता है। ये है क्या एक्चुअली मैं आपको बता दूं, it is a kind of platform जहां पर कई सारी पार्टीज, कई सारे देश आपस में मिलते हैं। अफगानिस्तान में कैसे स्टेबिलिटी लेकर आई जाए, इस बात को लेकर बातचीत की जाती है। पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कोऑपरेशन, सिक्योरिटी इश्यूज को डिस्कस किया जाता है। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स पर भी काम किया जाता है कि अफगानिस्तान में जो भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको कैसे कॉन्फिडेंस में लेकर वहाँ पर सिक्योरिटी को इंश्योर किया जाए। यहाँ पर अगर आप देखें तो जो अफगानिस्तान है उसे एशिया के हार्ट के रूप में पोर्ट्रे किया जा रहा है। वहाँ पर पीस और सिक्योरिटी को इंश्योर किया जाए ऐसा प्रयास किया जा रहा है। हार्ट ऑफ एशिया या फिर इस्तांबुल प्रोसेस, इस इनिशिएटिव को अफगानिस्तान और टर्की ने शुरू किया था 2011 में, जब टर्की के इस्तांबुल में एक कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया गया था। लोकेशन देखिए, ये है टर्की और टर्की में यहाँ पर है इस्तांबुल, तो यहीं से ओरिजिनेट हुआ था ये पूरा प्रोसेस, दैट्स वाई इसे इस्तांबुल प्रोसेस भी बोलते हैं।
अफगानिस्तान ने उसके बाद, अफगानिस्तान के बाद 14 और भी ऐसी कंट्रीज हैं जो पार्टिसिपेट कर रही हैं हार्ट ऑफ एशिया रीजन के अंतर्गत ही आती हैं। 16 सपोर्टिंग कंट्रीज हैं और 12 रीजनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो लगातार इस प्रोसेस में कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। कौन-कौन से मेंबर्स हैं इसके मैं आपको बता दूं, टोटल 15 मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग अफगानिस्तान। उनके नाम हैं Afghanistan, Azerbaijan, China, India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, Tajikistan, Turkey, Turkmenistan, UAE और उज्बेकिस्तान। तो टोटल 15 देश हैं जो इस पूरी जो प्रोसेस है उसका हिस्सा है हार्ट ऑफ एशिया का। ये लगातार प्रयासरत हैं कि इस पूरे प्रोसेस में शांति आ जाए। जो directorate general of regional cooperation है ministry of foreign affairs of Afghanistan के, वो डी फैक्टो सेक्रेटेरिएट के रूप में वर्क करते हैं। हार्ट ऑफ एशिया एक रीजन है, उस रीजन में ये 15 देश आते हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं। इस लिहाज से ये दुनिया के कुछ बड़े रीजन्स में से एक है। यहाँ पर 40 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है वो कवर होता है और 27% जो लैंड एरिया है अर्थ का वो भी इस रीजन में आ जाता है।
हमारा अगला आर्टिकल है CPTPP के बारे में। अब ये CPTPP क्या है इसके बारे में जानकारी लेते हैं और ये करंट अफेयर में क्यों है। सबसे पहले तो मेंबर्स देख लीजिए, क्योंकि आपको पता है रिसेंटली 2020 में जिस तरीके से G20 के मेंबर नेशंस पूछ लिए थे, इस तरीके से ये जो एसोसिएशंस होती हैं इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। रिसेंटली यूके ने, आप जानते हैं, ब्रेक्सिट से बाहर हो गया, उसके बाद ये भी चाह रहे थे कि इनको ट्रेड पार्टनर्स मिले और ये TPP से जुड़ते हैं और इसका नाम जो है वो CPTPP है। अब ये क्यों है, इसकी कहानी ये है कि यूएसए से हट गया है, जिसकी वजह से CPTPP हो गया और ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप इसको पहले कहते थे। अब यूके से जुड़ गया तो इससे काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। ये क्या काम करते हैं ये भी देख लेते हैं। गुड्स हो गया, सर्विस है, इन्वेस्टमेंट, इन सारी चीज़ों के लिए मार्केट एक्सेस प्रदान करने वाले हैं। ट्रेड बढ़ेगा, गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट्स बढ़ेंगी और लेबर की जो मोबिलिटी है वो भी बढ़ेगी, क्योंकि यूके भी कोई ऐसे साथी की दरकार में था ब्रेक्सिट के बाद। इसके अलावा ये प्रोटेक्शन की बात करते हैं Environment की, तो ये बात याद रखें लेबर राइट्स और Environment प्रोटेक्शन की बात करेंगे। अब किसी भी इस तरीके के पार्टनरशिप में आने से क्या फ़ायदे होते हैं, सबसे पहले तो आप देखेंगे जो टैरिफ्स होते हैं, अगर मान के चलिए एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होता है तो स्वाभाविक सी बात है दो कंट्रीज़ के बीच में टैरिफ्स को कम कर दिया जाता है या ख़त्म कर दिया जाता है, तो इससे मार्केट एक्सेस बढ़ने वाली है। इसके अलावा जो रूल्स ऑफ ओरिजिन है, मान के चलिए कोई भी चीज़ इंडिया में एक टी शर्ट बनती है, वो इंडिया में टी शर्ट बनेगी और बाद में वो सिंगापुर जाती है और सिंगापुर से फिर वो पाकिस्तान जाती है और पाकिस्तान में वो बिकने वाली है और पाकिस्तान ने कहा इंडिया का कोई माल नहीं बिकना चाहिए, तो ये देखें आप रूल ऑफ ओरिजिन के हिसाब से तो ये माल नहीं बिकना चाहिए। तो रूल ऑफ ओरिजिन वाला सिनेरियो जो आता है उसके क्राइटेरिया को भी थोड़ा सा ईज कर दी जाती है, थोड़ी सी ढिलाई दे दी जाती है। साथ में जो डेटा है उसका भी फ्लो थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दिया जाता है, फ्रीली डेटा फ्लो हो सकता है। लोकलाइजेशन की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं कि हमारा जो डेटा है वो हमारी कंट्री में सेव होना चाहिए, वो चीज़ भी ख़त्म हो जाती है।
इसके अलावा जो रूल्स होते हैं स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस से संबंधित, उनमें भी थोड़ी बहुत रियायत दी जाती है। इससे क्या-क्या फ़ायदे होंगे? सबसे पहले तो जो प्रोक्योरमेंट है, जो ट्रेड्स हैं, वो सारी बढ़ने वाली हैं, ले-, लेबर मूवमेंट बहुत ज़्यादा आसान हो जाने वाली है और जो बॉर्डर्स में इश्यूज होते थे जैसे कोटा का इशू है या जो लेबर मार्केट्स वगैरह हैं, उनमें भी कहीं ना कहीं फ़ायदा होने वाला है। ये इंक्रीज़ होगा और साथ में जो बैरियर्स होंगे वो एलिमिनेट होने वाले हैं। तो ये सी पी टी पी पी के बारे में जानकारी है, जो है ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप। इसमें यूके जुड़ गया है और यूएस निकल गया है, ये दो बातें याद रखेंगे।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.